सैमसंग की तरफ से वैसे तो काफ़ी सारे स्मार्टफोन के लिए one U I six point zero Android 14 का जो अपडेट है वो रोल आउट कर दिया गया है, लेकिन इस बारी जो नवंबर का मंथ है वो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। उसके अंदर आप लोगों को सैमसंग के काफ़ी सारे डिवाइस है उनके अंदर अपडेट है वो देखने को मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में आपको यही जानने को मिलेगा कि सैमसंग के ऐसे कौन कौन से स्मार्टफोन है जिनके अंदर आप लोगों को नवंबर मंथ के अंदर अपडेट है वो देखने को मिलेगा। और यार आप लोगों के लिए हम लोग वीडियोज है वो बनाते, तो आप लोग ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो अच्छा नहीं लगता है। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को जरूर से ऑल पर प्रेस कर लेना। सो मुझे नहीं लगता है October मंथ के अंदर और किसी डिवाइस के लिए जो अपडेट है वो लास्ट में यहाँ पर ऐड किया जाएगा। सबसे पहले अपडेट है वो आपको सैमसंग की एस ट्वेंटी थ्री सीरीज है उसके लिए मिलेगा, जो कि ऑफिशियल अपडेट होगा एस ट्वेंटी थ्री लाइनअप के लिए। S twenty two ultra, S twenty two plus, S twenty two, इन तीनों ही डिवाइस के लिए आप लोगों को स्टेबल अपडेट है वो मिल सकता है नवंबर मंथ की एंडिंग के अंदर। और सैमसंग का जो एस ट्वेंटी वन सीरीज है जिसके अंदर अगेन तीन डिवाइस हैं, इनके लिए आप लोगों को फर्स्ट बीटा अपडेट है वो मिल जाएगा one U I six point zero based on Android 14 का। काफी यूजर है जो कि यहाँ पर इस बीटा अपडेट का वेट कर रहे हैं। अभी ये जो फोल्ड और फ्लिप के डिवाइस हैं इनके बारे में आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करूंगा। बात करते हैं हम लोग ए सीरीज की, तो Samsung A seventy three, A fifty four, A fifty three, A thirty four, A thirty को निकाल दो, बाकी के जो चार डिवाइस है उनके अंदर आप लोगों को जरूर से अपडेट है वो मिलेंगे। इनमें से कुछ ऐसे डिवाइस हैं जैसे कि A fifty four, A fifty three, इनके अंदर अपडेट है वो ऑलरेडी आ चुके हैं one U I six point zero के बीटा अपडेट की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, लेकिन सेकंड बीटा अपडेट है वो भी इनके लिए जरूर से सैमसंग की ओर से अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा। अगेन सैम की, सैमसंग की जो एम सीरीज है उसके अंदर आपको सैमसंग एम फिफ्टी फोर इकलौता डिवाइस है वो देखने को मिल सकता है, जिसके लिए नवंबर मंथ के अंदर अपडेट है वो आएगा। और सेम इसी प्रकार से सैमसंग की जो एफ सीरीज है इनका एफ फिफ्टी फोर, इसके लिए भी आप लोगों को one U I six point zero का बीटा अपडेट है वो मिल जाएगा। अभी बात करते हैं सैमसंग की टैब सीरीज के बारे में। सो अगेन नए अपडेट्स हैं वो रोल आउट किए जाएंगे सैमसंग के S nine ultra, S nine plus, S nine, S nine F E और S nine F E plus. तो कुछ ऐसे टेबलेट है जो कि फॉरेन के अंदर है, ग्लोबल के अंदर है, और इनमें से ज्यादातर टेबलेट्स है वो इंडिया के अंदर भी अवेलेबल है, तो जरूर से आप लोगों के लिए अपडेट्स है वो रिलीज किए जाएंगे। और अगर आप लोगों का डिवाइस है वो प्राइमरीली डिवाइस है, आप लोग इसी को यूज करते हो तो मैं आपको ये रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लोगों को सैमसंग का जो बीटा अपडेट है उसको ट्राई करना चाहिए। बैटरी की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कभी कभार कुछ सैमसंग की एप्लीकेशन है जो कि क्रैश हो जाती है। अभी जिससे कि मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ ना एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा, इसके अंदर अगेन एंड अगेन सैमसंग का जो म्यूजिक प्लेयर है वहाँ पर क्रैश होता है, तो म्यूजिक है वो मैं यहाँ पर सुन नहीं पा रहा हूँ। तो इस तरीके की प्रॉब्लम आपके साथ में ना हो इसलिए बता रहा हूँ स्टेबल अपडेट का वेट करना। अब स्टेबल अपडेट का आपको वेट करने की जरूरत नहीं है, जैसे ही अपडेट है वो आपके डिवाइस के लिए अवेलेबल होगा। इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, सो सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.